Okay, question says in 15 days, 25 days respectively, they worked together for 5 days, after which B was replaced by C and the remaining work was completed by A and C in next 4 days. In how many days will C alone complete the same work? Okay, तो यहाँ पर दो आदमी हैं, सबसे पहले ए है एंड B है, ठीक है। ए किसी काम को करने में पंद्रह दिन लगाता है एंड B उसी काम को करने में पच्चीस दिन लगाता है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक तो टोटल वर्क मान लेते हैं। टोटल वर्क कुछ भी हो सकता है, लेकिन बेस्ट यही रहता है कि दोनों का एलसीएम लिया जाए। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप एलसीएम अगर लेते हो तो आपको फ्रैक्शन में एफिशिएंसी नहीं आता है, ठीक है। तो 15 एंड 25 का एलसीएम होगा 75, ठीक है। 15 फाइव ज़ा होता है 75 एंड 25 थ्री ज़ा होता है 75। तो ये वाला पार्ट क्या हुआ? ये पार्ट हुआ एफिशिएंसी, मतलब एक दिन में एक कितना काम करता है, मतलब पचहत्तर काम था, पंद्रह दिन में करता है तो पाँच काम करेगा एक दिन में, ठीक है। तो यही इसका एफिशिएंसी हुआ। अब आगे क्या बोल रहा है, they work for together for five days, उन दोनों ने पाँच दिन तक काम किया टुगेदर मिल के। ए करता है एक दिन में पाँच दिन का काम करता है, बी तीन काम करता है, यानी कि एक दिन में कितना काम करेगा, आठ काम करेगा, ठीक है। तो इस पाँच दिन में कितना काम करेगा, फोर्टी काम करेगा, ठीक है। इतना तक I hope आपको क्लियर है। अब देखिए फोर्टी काम हो चुका है। अब फोर्टी काम जब हो चुका है तो कितना काम बच गया, थर्टी फाइव काम बच गया, राइट। तो इस थर्टी फाइव काम को ए और सी नेक्स्ट फोर डेज में कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस फोर डेज में ए कितना काम किया होगा, एक दिन में पाँच काम करता है तो फोर डे में कितना काम करेगा, बीस काम करेगा, ठीक है। तो बीस काम कर लिया तो बचा कितना, पंद्रह काम बच गया। तो इस पंद्रह काम को कौन किया होगा, इस पंद्रह काम को सी किया होगा, ठीक है। यानी कि फोर डेज में पंद्रह काम करता है तो एक दिन में कितना काम करेगा, फिफ्टीन बाई फोर काम करेगा। तो ये जो है, ये जो निकला, ये सी का एफिशिएंसी निकला है, ठीक है, एक दिन का। ओके, अब कह रहा है इन हाउ मेनी डेज, मतलब कितने दिन में C alone can complete the same work, मतलब कि ये जो पूरा काम है सी अकेला कितना दिन में करेगा। तो पूरा काम कितना है, सेवेंटी फाइव हम लोगों ने एज्यूम किया था, ठीक है, डिवाइडेड बाय सी का, सी का एफिशिएंसी फिफ्टीन, अब नीचे फोर है तो ऊपर चल जाएगा, फिफ्टीन फाइव ज़ा एंड फाइव फोर ज़ा, यानी कि ट्वेंटी डेज में सी इस काम को कंप्लीट करेगा, यानी कि B is our right answer. I hope आपको ये समझ में आया हो। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और मैंने टाइम एंड वर्क का कंप्लीट प्लेलिस्ट मैंने बना, बना दिया है, आप चाहो तो उसको देख सकते हो। उसमें आपको कंप्लीट टाइम एंड वर्क का अभी तक का जो भी क्वेश्चन हो चुका है आपको मिल जाएगा, ठीक है। And thanks for watching this video.